सब्सक्राइब कर लीजिए Rv चैनल को इस लाल बटन को दबा के, इसके साथ जो घंटी का निशान इसे भी दबा दिएगा ताकि नए स्मार्टफोन्स की वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Rv. आज इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूँ रेडमी की तरफ से दो बहुत ही ज़्यादा बढ़िया बजट मोबाइल्स। एक है रेडमी का 9A जो पहले लॉन्च हुआ था 6800 का, दूसरी तरफ है रेडमी का 9i जो अभी लेटेस्ट लॉन्च हुआ है 8300 का। तो दोनों में 1500 का फ़र्क है। इस वीडियो में मैं इन दोनों मोबाइल्स में कंपैरिजन करके आपको बताऊंगा इन दोनों में क्या क्या कमियां हैं, क्या क्या अच्छाइयाँ हैं और आपको इन दोनों में से कौन सा लेना चाहिए। तो वीडियो को आप एंड तक देखते रहिएगा, बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा। चलिए देखते हैं, अगर आप खर्च करते हैं अड़सठ सौ रुपये तो 9A के साथ क्या क्या मिलता है। तो जैसे आप अनबॉक्स करते हैं सबसे पहले रखा हुआ मिलता है मोबाइल, जिसका डिटेल लुक हम अभी देखेंगे। उससे पहले देख लेते हैं एक मिनी बॉक्स दिया गया है जिसमें पीछे लगा हुआ है एक सिम इजेक्टर टूल, अंदर रखे हुए मिल जाते हैं कुछ यूज़र मैनुअल इस तरीके से। बाकी दोस्तों कवर इसके साथ नहीं दिया गया, वो आपको अलग से ही खरीदना पड़ेगा। एक मिल जाती है डेटा केबल जिसकी लेंथ और क्वालिटी दोनों बहुत ज़्यादा अच्छी हैं, लेकिन इसके साथ आपको टाइप सी केबल नहीं दी गई, ये मुझे इसमें कमी लगी। इससे पहले के स्मार्टफोन्स में टाइप सी केबल मिलती थी लेकिन इसके साथ नहीं दी गई। आखिर में आपको रखा हुआ मिलता है ये ब्लैक कलर में चार्जर, जिसके अंदर आपको आउटपुट मिलता है फाइव वोल्ट टू एम्पियर का। तो ये सिंपल सा दस वाट का ही चार्जर है, फास्ट चार्जर तो नहीं मिलता क्योंकि कीमत काफ़ी कम है मोबाइल की। अब दोस्तों ये सारा सामान आपको मिलता है रेडमी के 9A के साथ छः हज़ार आठ सौ में। रेट के हिसाब से देखा जाए तो बॉक्स के कंटेंट्स आपको नॉर्मल ही दिए गए हैं, बस एक यही कमी लगी, अगर टाइप सी केबल भी होती तो काफ़ी अच्छा रहता। चलिए देखते हैं, अगर आप पंद्रह सौ रुपये और ज़्यादा खर्च करते हैं रेडमी के 9i पे जो लेटेस्ट लॉन्च हुआ है, तो उसके साथ आपको तिरासी सौ रुपये में क्या क्या मिलता है। तो जैसे ही आप अनबॉक्स करते हैं 9i को, इसमें भी आपको सबसे पहले उसी तरीके से रखा हुआ मिलता है मोबाइल एक रैपर के अंदर, जिसका डिटेल लुक हम अभी देखेंगे। उससे पहले देख लेते हैं, उसी तरीके से आपको दिया गया है एक मिनी बॉक्स नीचे की तरफ, जिसमें पीछे लगा हुआ है एक सिम इजेक्टर टूल, अंदर रखे हुए मिल जाते हैं कुछ यूज़र मैनुअल। कवर इसके साथ भी आपको नहीं दिया गया, इसके साथ तो कवर होना चाहिए था। इसके बाद रखी हुई मिलती है डेटा केबल, जिसकी लेंथ और क्वालिटी दोनों वैसी ही हैं और इसके अंदर भी वही कमी है, टाइप सी केबल नहीं दी गई। ये मुझे इस मोबाइल में कमी लगी। आठ हज़ार तीन सौ में इसके साथ टाइप सी केबल होनी ही चाहिए थी। आखिर में आपको रखा हुआ मिलता है ये ब्लैक कलर में बिल्कुल उसी तरीके के लुक में चार्जर, जिसके अंदर आपको आउटपुट भी वही मिलता है फाइव वोल्ट टू एम्पियर का ही। तो ये भी सिंपल सा दस वाट का ही चार्जर है। फास्ट चार्जर तो इस मोबाइल के साथ भी नहीं दिया गया क्योंकि इसकी कीमत भी दस हज़ार से नीचे ही है। तो दोस्तों ये सारा सामान आपको मिलता है रेडमी के 9i के साथ आठ हज़ार तीन सौ में। अब रेट के हिसाब से देखा जाए तो इस चीज़ में 9A ही ज़्यादा अच्छा है, उसकी कीमत भी पंद्रह सौ रुपये कम है और बॉक्स के जो कंटेंट्स हैं वो दोनों ही मोबाइल्स के साथ आपको बिल्कुल एक जैसे ही दिए गए हैं। तो रेट के हिसाब से देखा जाए तो इस चीज़ में 9A ही ज़्यादा बेटर है 9i से, क्योंकि कम कीमत में 9i की तरह ही बॉक्स के कंटेंट्स मिल जाते हैं। चलिए बात कर लेते हैं दोस्तों डिज़ाइन के बारे में। तो इन दोनों मोबाइल्स के अंदर आपको हार्ड प्लास्टिक के टाइप का डिज़ाइन मिलता है। डिज़ाइन की क्वालिटी भी दोनों में आपको एक जैसी ही मिलती है और लुक वाइज भी डिज़ाइन दोनों के बिल्कुल सेम ही हैं। 9A के अंदर 9i में दोनों में बिल्कुल भी फ़र्क नहीं है।
दोनों के अंदर आपको इस तरफ लेफ्ट साइड पर मिल जाती है नीचे की तरफ रेडमी की ब्रांडिंग, कुछ इस तरीके से लाइनिंग्स का डिजाइन है। स्क्रैचेस की प्रॉब्लम तो इन दोनों मोबाइल्स के आपको बैक पैनल पर बहुत कम देखने को मिलती है क्योंकि डिज़ाइन की क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। लेकिन नाइन आई लेटेस्ट लॉन्च हुआ है तो इसका डिज़ाइन डिफरेंट होना चाहिए था, तो डिज़ाइन के अंदर नाइन ए ही ज़्यादा अच्छा है क्योंकि कीमत कम है और नाइन आई की तरह डिज़ाइन है। बात करें दोस्तों कैमरे के बारे में तो नाइन ए में आपको पीछे की तरफ एक ही कैमरा दिया गया है तेरह मेगापिक्सल का, फ्रंट कैमरा है इसका पाँच मेगापिक्सल का। कैमरे की परफॉर्मेंस इसके अंदर आपको रेट के हिसाब से काफ़ी अच्छी मिल जाती है। वहीं दूसरी तरफ नाइन आई में भी आपको पीछे की तरफ एक ही कैमरा दिया गया है तेरह मेगापिक्सल का और इसका फ्रंट कैमरा भी पाँच मेगापिक्सल का है। दोस्तों कैमरे की परफॉर्मेंस इसके अंदर भी आपको नॉर्मल ही दी गई है। बाकी रेट के हिसाब से देखा जाए तो इन दोनों मोबाइल्स में ज़्यादा बढ़िया है नाइन ए ही कैमरे को लेकर भी, क्योंकि कीमत भी कम है और कैमरा आपको काफ़ी अच्छा दिया गया है नाइन आई की तरह। नाइन आई का रेट ज़्यादा है तो इसके अंदर और ज़्यादा बेटर कैमरा होना चाहिए था। बाकी दोस्तों दोनों में एक कमी यह है फिंगरप्रिंट स्कैनर नहीं मिलता, जो नाइन आई में होना ही चाहिए था। बाकी दोस्तों आप देख सकते हैं कंप्लीट डिज़ाइन। अब डिज़ाइन के अंदर दोनों ही सेम है तो मुझे नाइन ए ज़्यादा पसंद आया क्योंकि सस्ता है। बात करें दोस्तों डिस्प्ले के बारे में तो इन दोनों मोबाइल्स के अंदर आपको डिस्प्ले साइज़ भी एक जैसा दिया गया है साढ़े छः इंच का। दोनों ही के अंदर आपको सिक्स पॉइंट फाइव इंचेस की डिस्प्ले मिल जाती है। इस चीज़ में दोनों एक जैसे हैं और क्वालिटी भी आपको दोनों मोबाइल्स में एक जैसी दी गई है, I P S H D plus display मिल जाती है। अब दोस्तों डिस्प्ले की क्वालिटी के अंदर फिर भी ब्राइटनेस में फ़र्क है या फिर नहीं, मैं आपको दिखा देता हूँ। उससे पहले बात करें यूज़र इंटरफेस के बारे में तो यूज़र इंटरफेस दोनों ही मोबाइल्स में आपको बिल्कुल एक जैसा ही मिलता है। आप राइट साइड पर स्वाइप करेंगे आपको सारी एप्लीकेशंस मिल जाती हैं। होम स्क्रीन पे ही आपको सारी ऐप्स दी गई हैं, तो अंदर से चलाने में दोनों ही मोबाइल्स बिल्कुल सेम ही लगते हैं, चाहे आप नाइन ए ख़रीदें या फिर नाइन आई। यूज़र इंटरफेस मुझे दोनों मोबाइल्स का नॉर्मल ही लगा। बाकी आपकी पसंद की बात है कि अंदर से Features आपको देखने में इन दोनों मोबाइल्स के कैसे लग रहे हैं। अब दोस्तों दोनों मोबाइल्स की डिस्प्ले बिल्कुल फुल ब्राइटनेस करके मैं आपको करीब से दिखा देता हूँ। डिज़ाइन भी आपको दोनों में बिल्कुल एक जैसा ही मिलता है, नॉच वाला, और डिस्प्ले के अंदर आपको एजेस बेजल्स भी लगभग बराबर ही दिए गए हैं। बाकी दोस्तों इंपॉर्टेंट चीज़ अगर आप देखेंगे डिस्प्ले की क्वालिटी, कलर्स और ब्राइटनेस, तो वो भी आपको दोनों में बिल्कुल एक जैसी ही मिलती है। डिस्प्ले की ब्राइटनेस में मुझे इतना खास फर्क नहीं लगा, तो डिस्प्ले साइज में, डिज़ाइन में, क्वालिटी में दोनों एक जैसे हैं। नाइन ए सस्ता है तो ये मोबाइल ज़्यादा बेटर है। लेफ्ट साइड से आप देखेंगे इन दोनों मोबाइल्स को आपको सिम की ट्रे दी गई है। दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आप दो सिम कार्ड, एक मेमोरी कार्ड, तीनों चीज़ें एक साथ लगा सकते हैं। ये दोनों में खूबी है। नीचे की तरफ से आप देखेंगे तो चार्जिंग पोर्ट, माइक, स्पीकर दिया गया है। हेडफोन जैक आपको दोनों ही मोबाइल्स में ऊपर की तरफ ही मिलता है। बाकी दोस्तों बिल्ड क्वालिटी दोनों की काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। राइट साइड से आप देखेंगे तो वॉल्यूम के बटन्स, उसी के ठीक नीचे पावर के बटन्स। ऊपर की तरफ से आप देखेंगे तो आपको I R blaster नहीं दिया गया, जिससे आपका एम आई रिमोट काम करता है, तो टीवी वगैरह आप इन दोनों मोबाइल से नहीं चला सकते। I R blaster कम से कम नाइन आई के अंदर तो होना चाहिए था क्योंकि कीमत ज़्यादा है। अब दोस्तों दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आपको एंड्रॉइड का बिल्कुल लेटेस्ट वर्जन दिया गया है, एंड्रॉइड टेन। ये चीज़ दोनों में बहुत अच्छी है। बात करें दोस्तों बैटरी के बारे में तो रेडमी के नाइन ए में भी और नाइन आई के अंदर भी दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आपको बैटरी दी गई है पाँच हज़ार एम एच की। इन दोनों मोबाइल्स के अंदर आपको एक दिन का बैटरी बैकअप आराम से मिल जाता है। बैटरी के अंदर दोनों ही मोबाइल्स काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं। बैटरी की परफॉर्मेंस दोनों में आपको काफ़ी बढ़िया मिल जाती है। बात करें प्रोसेसर के बारे में तो प्रोसेसर भी दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आपको एक जैसा ही मिलता है, मीडियाटेक का जी ट्वेंटी फाइव।
अगर आप एक नॉर्मल यूज़र हैं, आपका हैवी यूज़ नहीं है, जैसा आपको व्हाट्सएप, यूट्यूब वगैरह यूज़ करना है, कॉलिंग वगैरह करनी है, तो, तो इन दोनों मोबाइल्स में आपको डे टू डे यूज़ में, रेगुलर यूज़ में बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं आने वाली। लेकिन अगर आप एक हैवी यूज़र हैं तो इन दोनों मोबाइल्स के अंदर आपको दिक्कत होगी, क्योंकि ये दोनों ही मोबाइल्स नॉर्मल यूज़ के हिसाब से ही हैं। बाकी दोस्तों रेट के हिसाब से देखा जाए तो प्रोसेसर में भी नाइन ए ज़्यादा अच्छा है क्योंकि कीमत भी कम है और प्रोसेसर भी आपको नाइन आई की तरह दिया गया है। अब बात करें दोस्तों रैम और स्टोरेज के बारे में, तो इन दोनों मोबाइल्स में एक चीज़ का ही सबसे बड़ा फ़र्क है, जो कि है रैम और स्टोरेज। छः हज़ार आठ सौ रुपये में आपको नाइन ए में मिलती है दो जी बी की रैम, बत्तीस जी बी के इंटरनल स्टोरेज, लेकिन नाइन आई में आपको आठ हज़ार तीन सौ में मिलती है चार जी बी की रैम, चौंसठ जी बी के इंटरनल स्टोरेज। तो इसके अंदर आपको दो जी बी रैम ज़्यादा मिल जाती है और बत्तीस जी बी इंटरनल स्टोरेज भी ज़्यादा दी गई है नाइन ए से। बस इस चीज़ के अंदर ही इन दोनों मोबाइल्स में फ़र्क है। तो दोस्तों देखा जाए तो ये दोनों ही मोबाइल्स बिल्कुल सेम ही हैं, बस रैम और स्टोरेज के अंदर फ़र्क है। सारी खूबियाँ जो आपको नाइन आई के अंदर मिलती हैं आठ हज़ार तीन सौ में, वो सारी खूबियाँ आपको नाइन ए में छः हज़ार आठ सौ में मिल जाती हैं। बस आपको रैम और स्टोरेज के साथ कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा। तो रेट के हिसाब से देखा जाए तो इन दोनों मोबाइल्स में ज़्यादा बेटर है नाइन ए ही, क्योंकि जो खूबियाँ नाइन आई में है वही खूबियाँ नाइन ए के अंदर हैं, बस एक रैम और स्टोरेज ही ज़्यादा है। तो मैं आपसे यही कहूँगा, अगर आपको अच्छी डिस्प्ले, अच्छा डिज़ाइन, अच्छा कैमरा, अच्छी बैटरी चाहिए तो आप नाइन ए ही खरीदिएगा इन दोनों मोबाइल्स में। ये मोबाइल आपके लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा क्योंकि सारी खूबियाँ हैं इसके अंदर। बाकी दोस्तों अगर आपके लिए रैम और स्टोरेज ही मैटर करती है तो मैं आपसे कहूँगा आप कोई और सा स्मार्टफोन देख लीजिएगा, क्योंकि नाइन आई और ज़्यादा बेटर होना चाहिए था। मुझे इसमें तीन कमियाँ ज़्यादा बड़ी लगी। एक तो इसमें दो कैमरे होते तो और ज़्यादा बेटर रहता, इसी के साथ इसके अंदर फिंगरप्रिंट स्कैनर नहीं दिया गया, अब इसकी कीमत ज़्यादा है तो वो होना चाहिए था। और तीसरी कमी मुझे इसकी सबसे बड़ी ये लगी, प्रोसेसर अगर थोड़ा ज़्यादा और बेटर होता नाइन ए से तो और ज़्यादा अच्छा रहता। तो रेट के हिसाब से इन दोनों मोबाइल्स में ज़्यादा बेटर है रेडमी का नाइन ए ही। मुझे भी नाइन ए ज़्यादा पसंद आया। आप बताइएगा नीचे कमेंट करके आपको इन दोनों मोबाइल्स में कौन सा ज़्यादा अच्छा लगा, ये चीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो आपको पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, वीडियो के नीचे जो लाल कलर का बटन है उसे दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन भी दबा दिएगा ताकि नई वीडियोज़ आप तक पहुँचती रहें। इसके अलावा।